Hello guys, मैं हूं Dr Kunal from Biology Bomb and today we are going to talk about another theory of evolution given by Hugo de Vries. The name of the theory is mutation theory, right? हमने इसके पहले देखी है darwin's theory, हमने लैमार्क ने जो थ्योरी दी है वो भी देखी है, राइट। हम सबसे पहले इस थ्योरी को समझेंगे और फिर से कंपेयर करेंगे लैमार्क साहब ने क्या कहा था, डार्विन साहब ने क्या कहा और फिर इन्होंने क्या कहा, ताकि कंपेयर करके हमारे कंसेप्ट जो क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। चलो जल्दी से शुरू करते हैं। बिल्कुल सिंपल, क्यूट और छोटू सा टॉपिक है ये। Fine. So the term mutation is coined by Hugo de Vries. हमने देखा था what is mutation. Mutation is the change in a nucleotide sequence. Okay, और हमने with the help of beautiful visuals हमने म्यूटेशन को अच्छे से देखा है, राइट। तो उसके डिटेल में हम ज़्यादा नहीं जाने वाले, ओके, बात करने वाले mutation theory की। So change in a nucleotide sequence, जब न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस में चेंज होता है जब, तो फिर जब राइबोसोम आरएनए उसको रीड करता है तब क्या होता है कि एक अलग टाइप का प्रोटीन बनेगा, जो आपको चाहिए वो नहीं बनेगा, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस में अब चेंज आ चुका है। प्रोटीन क्या करता है, खुद को एक्सप्रेस करता है, आपकी आंखों का कलर, आपके हेयर्स का कलर, ये तो आपके जो फीचर्स है, it is maximum features are because of your proteins. Okay, so जब न्यूक्लियोटाइड्स का सीक्वेंस ही चेंज हो गया तो आपका कैरेक्टर चेंज हो जाएगा, और जब कैरेक्टर चेंज हो गया, उसको उन्होंने कहा और ज़्यादा एलेबोरेट करते हुए कि कैरेक्टर चेंज हो गया मतलब म्यूटेशन हो गया। और ये जो बड़ा म्यूटेशन हुआ, on the basis of that Hugo de Vries साहब ने हमें बताया कि Evolution किस तरीके से होता है on the basis of mutation. Okay, देखो डिटेल में देखते हैं। उन्होंने क्या किया, उन्होंने evening primrose that is Oenothera lamarckiana ये प्लांट लिया उन्होंने। ओके, उसके बाद उन्होंने क्या किया, इसका पॉलिनेशन किया। आप जब पॉलिनेशन करोगे तो इसके प्लांट के जो बच्चे हो गए तो you expect कि वो येलो कलर के फ्लावर उनके पास रहेंगे, लेकिन hugo de vries साहब को दिखा कि अरे ये तो पिंक कलर का है, यहाँ पे रेड कलर का है, यहाँ पे ब्लू कलर का है, मतलब ये तो चेंज हो गया। The change in character, उन्होंने क्या किया, हाँ this change, this change is sudden, this change is sudden, also called as saltatory change, this change is sudden. देखो यहाँ पे येलो है और एकदम से पिंक हो गया। ओके, सो उन्होंने एक चीज यहाँ पे ऑब्जर्व की, this change is sudden and this change is random. उन्होंने इस चेंज को कहा म्यूटेशन। सो, उन्होंने कहा the mutations are sudden and this mutations are random. Random मतलब देखो यहाँ पे पिंक है, यहाँ पे ब्लू है, ये नहीं है कि सब पिंक ही हो गए। तो उन्होंने कहा this mutations are random, this mutations are sudden, quick है। और जब उन्होंने फिर इसका पॉलिनेशन किया, इसका पॉलिनेशन किया, तो उनको क्या मिला, उनको मिला फिर से येलो कलर का फ्लावर। उन्होंने कहा कि अरे these mutations are discontinuous, मतलब they are not following from, they are not following the generations. Okay, मतलब इस जनरेशन में ये अपीयर हुआ, मतलब ये अपीयर नहीं हुआ, यहाँ पे फिर से अपीयर हो गया, मतलब यहाँ पे तो इसने अपीयर होना चाहिए था, मतलब यहाँ पे अपीयर नहीं हुआ, तो this is not a continuous mutation, so mutations are discontinuous, right. So the most important points regarding the mutation theory are these three points. These are the, these three are the anchor points. Okay, so you should note it down, very very important point. Okay, ध्यान से देखना है। Okay, these mutations are sudden, These are random and these are discontinuous. Very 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 important, right? ये पता ही चाहिए। ओके, और ये जो सडननेस है इसको क्या कहते हैं? सॉल्टेटरी। हमने देखा था saltatory conduction along the nerve, right? हमने कहा था कि माइलिन शीथ है, like this like this like this, myelin sheath है, यहाँ पे रहता है नोड ऑफ रणवियर, और जो इंपल्स है ये जंप करते हुए जाता है इस तरीके से। ओके फाइन। अब इसी के रिगार्डिंग देवी और सज्जनों, आज का सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। अब मैं ये तो नहीं ब-, पूछूंगा आपको कि सॉल्टेटरी जो कंडक्शन है ये between the node of Ranvier होता है। I am not going to ask you that. Tell me what is the resting membrane potential of a neuron in a polarized state? I repeat my question, what is the resting membrane potential of a polarized neuron? पता अगर होगा तो मुझे पक्का बताना। चलो, so these are sudden, these are random and these are discontinuous. Sudden, saltatory condition, quick. Okay, fine. अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे। इसका एक एग्जांपल है, that is ancon sheep. मतलब ये जो फिश है, आ, शीप है, इस शीप के जो पेरेंट्स थे वो बिल्कुल नॉर्म, नॉर्मल थे, और उन पेरेंट्स को एक सडनली ये शीप उन्होंने बर्थ दे दिया। So this is the mutation. Okay, उसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस में चेंज हो गया, म्यूटेशन हो गया, उनके जो बच्चे हैं देखो इस टाइप के हो गए, हैविंग शॉर्ट लेग्स, बाकी रिमेनिंग बिल्कुल सेम है अपने पेरेंट्स की तरह, लेकिन having a short legs. Okay, so ancon sheep, ancon sheep explains the mutation. So you should know this, uh, examples काफी पूछ सकते हैं आपको। So you should know this example. Ancon sheep is the example of mutation. Okay, it is the result of mutation. अगर हम मोबाइल के तरह अगर इस थ्योरी को समझने की कोशिश करें तो डार्विन ने हमें क्या बताया था? We have seen the Darwin theory. Darwin ने हमें बताया कि सबसे पहले there are variations. Okay, now if these variations are gradual, मतलब सबसे पहले ये बना, फिर ये बना, ये बना, ये बना, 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 और ये हमारा स्मार्टफोन बना। So this is like the smartphone का जिस तरीके से Evolution हुआ है, सो अकॉर्डिंग टू डार्विन ये भी ग्रेजुअल Evolution है जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में होता है। जबकि अगर हम बात करें hugo de Vries, de Vries साहब का बनना है, this is a sudden change, बिल्कुल फटाक से चेंज आ गया, right, and this has lead to the evolution. Okay, इसको और डिटेल में समझेंगे जब हम जिराफ का एग्जांपल लेंगे फिर से तो, लेकिन सबसे पहले इनका कंसेप्ट तो समझ लेते हैं hugo de Vries साहब का। उन्होंने कहा this mutations are the discontinuous variations. Okay, जबकि डार्विन का कहना था this mutations are the continuous variations, मतलब कंटिन्यू वेरिएशन होता रहता है ऑर्गेनिजम्स में, जो बेटर वेरिएशन है उसको नेचर सिलेक्ट करता है, that's how the evolution takes place. जबकि hugo de Vries साहब का कहना है म्यूटेशंस और the discontinuous variation are the raw material for evolution. Darwin का कहना है natural selection is the raw material for evolution. Okay, उन्होंने कहा hugo de Vries ने this mutation appear all of a sudden, एकदम सडनली अपीयर हो जाते हैं।
उन्होंने ये भी कहा कि ये जो म्यूटेशंस है, अनलाइक डार्विन, डार्विन का कहना है कंटिन्यूअस रहते हैं, जबकि डेवरीज का बोलना है कि these mutations are not continuous, और जनरेशन टू जनरेशन फॉलो करे या शायद ना भी फॉलो करे। So these are not the continuous variations. अब जो एक आध वेरिएशन जो है उसमें फिक्स हो जाता है and this leads to the evolution. Okay, so ये यहाँ पे उनका डिफरेंस आ रहा है डार्विन का और hugo de Vries का। hugo de Vries ने ये भी कहा है कि ये जो म्यूटेशन है ये डायरेक्शन लेस है, मतलब ऑल डायरेक्शन में है, कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं है। यू डोंट वरी, हम जब जिराफ का एग्जांपल लेंगे तो हम इस पॉइंट को फिर से डिस्कस करेंगे तो आपकी आइडिया क्लियर हो जाएगी। hugo de Vries का कहना था this mutations are directionless, इनका कोई डायरेक्शन नहीं है, कभी पिंक कलर का फ्लावर आ रहा है, कभी येलो कलर का आ रहा है, कभी ब्लू कलर का आ रहा है, नई स्पेसीज बन रही है। So this mutations are not और अलॉन्ग वन पर्टिकुलर डायरेक्शन, जबकि डार्विन का कहना था this is one, this is along the one particular direction to adapt to the nature, to adapt to the changing nature. जो नेचर में जो एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है उसको अडेप्ट करने के लिए ये जो वेरिएशंस है अकॉर्डिंगली वहां पे वेरिएशंस पिक किए जा रहे हैं नेचर की तरफ से। So those were the continuous variation, जिसको नाम डार्विन ने कहा था, कंसिडर किया था, द वेरिएशंस आर कंटिन्यूअस। यहाँ पे बात हो रही है डिसकंटिन्यूअस की। फाइन, ओके। यहाँ पे ये चीज भी है कि यूजफुल म्यूट, अच्छा यहाँ पे hugo de Vries और डार्विन दोनों यहाँ पे मेल खा रहे हैं। इन्होंने, इनका कहना है hugo de Vries का कि जो यूजफुल म्यूटेशन है उसको जो नेचर है ये सिलेक्ट कर लेते हैं और वो आगे जाके फिक्स हो जाते हैं, ऑर्गेनिज्म इवॉल्व हो जाता है। उन्होंने ये भी कहा था, इन्होंने ये भी कहा क्या कि म्यूटेशंस आर सडन, मतलब सिंगल म्यूटेशन में डायरेक्ट स्पेसीज चेंज हो जाती है। This is how the species evolve. Okay, what are the points in favour of mutation? Mutations are actually the source of all variation. Darwin साहब ने कहा था there, there are variations in the organism, there are variations along the in the organism, पर उसका बेस क्या है, why there are variations in the organism, उसका आंसर देती है हमें mutation theory. Because of the mutation there are variations in the organism. मुझे लग रहा है कि शायद ये आपके सर के ऊपर से जा रहा है, okay, but I would advise you कि जब हम नेक्स्ट पेज पे जब जिराफ का एग्जाम्पल लेंगे तब ये बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, लेकिन उसके पहले हमें पता तो चाहिए कि इनका बोलना क्या है, तब जाके हम इन दोनों को कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं, मतलब इसका क्या कहना है, इसका क्या कहना है, लैमार्क का क्या कहना है, राइट। इसलिए समझ लो, right, have a patience, have a patience. Okay, so इनका कहना है mutations are actually the source of all variations. Okay, और इनका ये भी कहना है, ये अच्छा पॉइंट कहा है, म्यूटेशन की थ्योरी, थ्योरी के बेस पे आप रेट्रोग्रेसिव Evolution को भी एक्सप्लेन कर सकते हो, मतलब छोटे छोटे लाइक बैक्टीरिया वायरस किस तरीके से इवॉल्व हुए, that you can explain on the basis of this evolve, this particular theory. Important MCQ यहाँ पे बन रहा है। Okay, what are the points, यहाँ पे ऑब्जेक्शंस क्या है, इसका क्रिटिसिज्म क्या है। क्रिटिसिज्म जो यहाँ पे जो चेंजेस मिले हैं hugo de Vries साहब को, it the changes are because of the chromosome aberrations. बाद में स्टडी करने के बाद हमें पता चला। उसके बाद हमें ये भी पता है law of segregation, right, how the law of law of segregation works हमें पता है। तो उन फैक्टर्स को इन्होंने कंसिडर नहीं किया। इन्होंने तो कहा कि भैया मुझे तो मेंडल के बारे में कुछ पता नहीं है। फिर उनके दोस्तों ने कहा क्या यार कुछ भी बात कर रहे हैं तो तुझे मेंडल के बारे में नहीं पता। जब उन्होंने दूसरा बुक पब्लिश किया, सेकंड बुक पब्लिश किया, तब उन्होंने मेंडल को क्रेडिट दिया। पहले बुक में नहीं दिया था, उन्होंने कहा कि नहीं ये मेरा खुद का रिसर्च है, मेंडल वेंडल मुझे पता नहीं, राइट। बाद में उन्होंने मान लिया। ओके, सो, सो ये चीज यहाँ पे जो क्रोमोसोम एब्रेशंस की वजह से हो रही है उसको उन्होंने कंसिडर नहीं किया था hugo de vries ने। Okay, another point, natural mutation जो होते हैं इतने कॉमन नहीं रहते हैं। मैक्सिमम म्यूटेशन तो जो रेसेसिव होते हैं वो खुद को एक्सप्रेस भी नहीं कर पाते हैं। इन ची-, ये जो चीज़ें हैं ये mutational theory को क्रिटिसाइज करती है। ओके, और हमें लगता है on the basis of this points सबको लगा, हाँ मतलब हमें मतलब सबको लगा कि भाई यार तुम एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो how the evolution has take place, right, किस तरीके से evolution हुआ है, right. So mutations are generally recessive. तो hugo de vries ने कहा कि म्यूटेशन की वजह से इवॉल्व हो रहा, evolution हुआ है, मैक्सिमम म्यूटेशन तो हमें पता है रेसेसिव होते हैं, राइट। सो उसकी वजह से evolution कैसे होगा? So this theory fails to explain this. Another point, this theory does not explain the role of a nature. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डार्विन साहब हमेशा नेचर की बात करते थे, नेचर को अडेप्ट करने के लिए वेरिएशन को सिलेक्ट किया जाता है। यहाँ पे इन्होंने नेचर का कोई रोल उसमें दिया ही नहीं, बोले नेचर वेचर का कुछ काम नहीं है। Mutation are sudden, sudden mutation होते हैं ऑर्गेनिज्म में और ऑर्गेनिज्म जो है इवॉल्व हो जाते हैं। हम जो बात करें ऑर्गेनिज्म इवॉल्व होते हैं, इवॉल्व होते हैं, इवॉल्व होते हैं, Evolution मतलब क्या? Evolution मतलब change in a character of organism that are passed from one generation to another generation. This is a simple definition of evolution. देखो इसकी नेक इतनी सी, इसकी नेक इतनी बड़ी, मतलब क्या हुआ, Evolution हुआ। अब ये चेंज किस तरीके से हुआ इसको एक्सप्लेन करने के लिए लैमार्क है, इनको एक्सप्लेन करने के लिए डार्विन है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए hugo de vries है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए जेनेटिक ड्रिफ्ट है। मतलब सब लोग अलग-अलग बातें कर रहे हैं। जब हम सब लोगों की बातें सुनेंगे तो हम इन सब लोगों का थोड़ा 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 मिक्स करके हम एक्सप्लेन कर पाते हैं Evolution को, राइट। ओके, सो देखो अब अलग-अलग लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे। Evolution आपको समझ में आया? Change in character of organism, right, that is the change is inheritable from one generation to another generation, उसको कहते हैं Evolution. ओके, लैमार्क साहब ने क्या कहा था? लैमार्क ने कहा था कि ये जो, जो चेंज इन कैरेक्टर है, it is driven by the inner need, it is driven by the need. मतलब यहाँ पे एक पेड़ का पत्ता है जो इस जिराफ को खाना है, अब उसको खाने के लिए उन्हें एक एक्सटेंड करता है, फिर और आगे गया उसको और एक हाइटेड प्लांट दिखा, उसको एक्सटेंड खाने के लिए उसने और ज़्यादा अपनी नेक एक्सटेंड की, फिर और ज़्यादा की, और ज़्यादा की, और over a period of time ये जो बेचारा यहाँ पे यंग अब हमें जिराफ मिलता है और यहाँ पे मिला हमें लॉन्ग नेक का जिराफ, और इसके जो बच्चे हुए वो भी लॉन्ग नेक के होंगे, ऐसा लैमार्क का कहना था। This is how the evolution takes place. इस तरीके से उन्होंने Evolution को एक्सप्लेन किया। Very important work for Lamarck's theory is use and disuse of organ. जितना ज्यादा यूज करेंगे उतने ऑर्गन वहां पे चेंज हो जाएंगे, मॉडिफाई हो जाएंगे, ये कहना था लैमार्क का, राइट। अब देखते हैं यहाँ पे डार्विन साहब ने क्या कहा। डार्विन ने कहा कि ये सब एक टाइम पे वहां पे एग्जिस्ट है, राइट, एनवायरनमेंट में ये सब लोग एक टाइम पे ही एग्जिस्ट है, राइट। किसी की नेक छोटी है, किसी की नेक बड़ी है, किसी की और ज्यादा बड़ी है, मतलब there are variations in organism, right. ध्यान से सुनना, there are variation in organism, okay, ध्यान से सुनना। अब इस वेरिएशन, ये वेरिएशन किस क्यों हुए हैं, वाई सब जिराफ एक दूसरे के सेम नहीं है, समान नहीं है, बिकॉज ऑफ द म्यूटेशन। ये म्यूटेशन थ्योरी आने के बाद हमें पता चल गया, ओके, ध्यान से सुनना। So according to Darwin, Darwin there are variations in organisms. अब जो जब एनवायरनमेंट में चेंज हुआ, मतलब जब हाइटेड प्लांट ज्यादा ग्रो होने लगे, तो जिसकी नेक छोटी है वो तो यहां तक पहुंच नहीं पा रहा है। अब इसको एनवायरनमेंट को अडेप्ट करने के लिए जो वेरिएशन सुटेबल है उस वेरिएशन को नेचर सिलेक्ट करता है, कहता है कि yes you are selected for the next round, तुम आओगे मुंबई में इंडियन आइडल खेलने के लिए, right. So like that, so you are selected, ये कहता है nature, okay. And that's how the selected organism then reproduce. और हम कहते हैं कि Evolution हो गया। देखो पहले जमाने में तो छोटे नेक के जिराफ मिलते थे, अब देखो इस जमाने में बड़े नेक के जिराफ मिल रहे हैं। So this is how the Darwin explain the evolution, okay. यहाँ पे डार्विन साहब ने बात की थी natural selection की। किसका natural selection? Variations. There are variations in the organism, जो बेटर वेरिएशन है उसको सिलेक्ट किया जाता है, ओके। सो ये कहा डार्विन ने, ध्यान से सुनना। और अब यहाँ पे जो बात हो रही है हमारी, बात हो रही है hugo de Vries थ्योरी की। अब according to Hugo de Vries, according to Hugo de Vries कि ये जो पत्ते वत्ते हैं यार, इसका कुछ काम है नहीं, नेचर एनवायरनमेंट का कुछ काम है नहीं, मतलब nature, right, particularly. So nature का इसमें कोई रोल नहीं है। According to hugo de Vries उन्होंने नेचर को निकाल दिया, राइट। अब यहाँ पे hugo de Vries का मानना है कि सबसे पहले सुनो मेरी बात, hugo de Vries साहब बोल रहे हैं मेरी बात सुनो, ये सब लोग एक जमा एक ही टाइम पे सब एग्जिस्ट नहीं है, जबकि डार्विन का कहना है ये सब एक टाइम पे एग्जिस्ट है, जो बेटर है वो आगे अडेप्ट कर जाएगा, नेचर उसको सिलेक्ट कर जाएगा। hugo de Vries कह रहे हैं कि नहीं, ये सब एक टाइम पे एग्जिस्ट नहीं है, राइट। सो ये यहाँ पे एग्जिस्टेड, इसका एग्जिस्टेंस है, राइट। अब क्या हुआ, यहाँ पे एग्जिस्टेंस है इसका, अब इसको बच्चे हो गए, राइट। अब इसमें देखो सडनली बच्चे हो गए उसको, इसमें म्यूटेशन हुआ, कुछ बच्चे छोटे नेक के हैं, कुछ बड़े नेक के हैं, कुछ और बड़े नेक के हैं। सो यहाँ पे म्यूटेशन हुआ और आपको मिल गए कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बच्चे। मतलब this variation, this is sudden, this are random, not in a particular way, किसी की छोटी किसी की बड़ी, रैंडम। और, और इनका डायरेक्शन भी कुछ नहीं है, कोई बड़ा है कोई छोटा है, कोई और ज़्यादा छोटा है। सो, इन्होंने तीन चीज़ें कही, sudden, random and directionless, right. अब फॉर एग्जाम्पल, अब ये जो जिराफ है, अब इसके जो बच्चे होंगे, उन्होंने कहा कि नॉट नेसेसरी कि इसके बच्चे में ये जो म्यूटेशन है कैरी फॉरवर्ड होगा, हो भी सकता है, ना भी नहीं भी हो सकता है। मतलब दिस म्यूटेशन इज डिसकंटिन्यूअस, ध्यान से सुनना, this mutation is discontinuous, right. यहाँ पे सडनली आ गया, हो सकता है कि ये ना भी आए, हो सकता है कि ये आ भी जाए, लेकिन these mutations are discontinuous, this is not in a particular direction, this is not a continuous mutation, suddenly appear हो जाते हैं और एक हाथ कोई जो म्यूटेशन है नेचर में फिक्स कर जाता है, राइट। आगे उसका कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, उसके बच्चे उसके जैसे हो गए तो हो गए, तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। ये कहना है hugo de Vries का। hugo de Vries का कहना है the basis of evolution is mutation, mutations are random, random कोई एक डायरेक्शन में नहीं है। डार्विन का अभी हमने देखी थी इसके पहले की डायग्राम, तो हमने देखा था डार्विन का म्यूटेशन बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में जा रहा था। This mutations are random according to de Vries, these are sudden, एकदम से उसका बच्चा हो गया, हमने देखा ancon sheep एकदम से उसके बच्चे हो गए छोटे छोटे लेग वाले, राइट। तो वैसे ही hugo de Vries का कहना है ऐसे सब ऑर्गेनिज्म में होता है, mutations are sudden, these are random, these are directionless and these are discontinuous. Okay, एक बार फिर से डिटेल में देख लेते हैं ताकि एग्जामिनर आपको कंफ्यूज ना कर पाए, right. De Vries theory, Darwin's theory. De Vries theory का कहना है evolution they are the result of mutation, जबकि डार्विन का कहना है these are the result of resulted from the variation, जो बेटर वेरिएशन है उसको पिक किया जाता है नेचर की तरफ से। ओके, de Vries का कहना है evolution occur in a single last step, suddenly हो जाता है evolution. ओके, जबकि डार्विन का कहना है नहीं भैया ये तो ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे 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 होती है, बहुत टाइम लगता है इसमें, ऐसे डार्विन का कहना है। Mutations are random and directionless according to de Vries. एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफी स्टूडेंट को समझ में नहीं आता है, राइट। आपको कोई भी उसमें क्वेरी रही तो मुझे कमेंट में जरूर पूछना। Mutations are random and directionless, जबकि डार्विन का कहना है नहीं, mutations are small and they are directional. Mutations sorry variations are small, छोटे छोटे वेरिएशन होते हैं, हल्के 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 वेरिएशन होते हैं जिसको नेचर पिक करता रहता है, सालों साल चीज चलती है और हमें मिलता है एक बिल्कुल डिफरेंट टाइप का organism, right. This is how the evolution takes place. So हमने देखी तीन थ्योरीज, हमने आज हमने तीन थ्योरीज को कंपेयर किया और इंपॉर्टेंटली आज हमने जो मेन थ्योरी हमारी डिस्कस की वो थी mutational theory given by Hugo de Vries. उन्होंने कही तीन बातें कभी मत भूलना, राइट। क्या कहा? Sudden, random, directionless. Okay, so that was all about this session. Thank you so much guys, and if you find this tutorial helpful, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करो यार। Thank you so much.